साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ज़्यादा जो भी महंगे खाद हैं उनके सस्ते सब्सटीट्यूट बताने जा रहा हूं और हम महंगे खादों को कैसे सस्ता कर सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से हम ये सीखेंगे। और यदि आप पूरा समय देते हैं इस वीडियो को तो आप यकीन मानिए इसके अंदर आप अच्छे फंगिसाइड्स, अच्छे कीटनाशक और अच्छे ग्रोथ प्रमोटर, उसके साथ में अच्छे सीड ट्रीटमेंट वाले जो साल्ट हैं उनके बारे में सीख पाओगे और बहुत अच्छे खाद जिन्हें कि आप पानी के माध्यम से चला सकते हो, आपको खेत में बुरकाव करने की भी ज़रूरत नहीं है, उसके बारे में पूरी डिटेल जान पाओगे। और ये खाद मैंने सभी फसलों के हिसाब से डिज़ाइन किए हैं, आप हर एक फसल में इसका उपयोग कर सकते हैं। आप अपने खेत की जो भी अवस्था हो उसके अनुसार अपना प्रोडक्ट चुन के उसका उपयोग करिए। आपको सारे खाद या सारे कीटनाशक या सारे फंगिसाइड्स लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने एरिया के हिसाब से, अपनी फसल के हिसाब से इसमें से सही प्रोडक्ट चुन के उपयोग कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप कमेंट में पूछ लीजिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। साथियों, यहाँ पर सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे कि हम जो भी बुरकाव करते हैं या कोई भी दवाइयाँ लगाते हैं उनमें हमारे पास में पांच सबसे अच्छे खाद कब कब लगाए जाने चाहिए और कौन से होने चाहिए। तो देखिए, सबसे पहला जो खाद हम पहले पानी के समय लगाते हैं, एक पानी लगाने से एक दिन पहले जो बुरकाव करते हैं उसमें हम यूरिया लगभग 35 किलोग्राम लेते हैं, डीएपी हम यहाँ पर 20 किलोग्राम ले सकते हैं, जिप्सम 25 किलोग्राम ले सकते हैं या सागरिका 10 किलोग्राम या जाइम कोई भी ग्रेन्युअल फॉर्म में हम 10 किलोग्राम डाल सकते हैं। ह्यूमिक एसिड इसमें 500 ग्राम हम प्रति एकड़ के हिसाब से डालेंगे तो अच्छा रहेगा। हमें कोई भी ग्रेनुअल, चाहे डीएपी है, जिप्सम है, सागरिका या जाइम है, उनमें से किसी एक को चुनना होगा। डीएपी यहाँ पर पौधे की जड़ों का विकास करने का काम करता है, पौधे में फुटाव निकालने के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। यहाँ पर सागरिका, जाइम और जिप्सम भी वही काम करते हैं। साथियों, यहाँ पर दूसरे पानी के साथ में अगर हम बात करें तो यूरिया 35 किलोग्राम के साथ में हरा कसिस हमें 6 किलोग्राम लेना चाहिए और इसके साथ में ह्यूमिक एसिड 500 ग्राम मिला के हमें खेत में बुरकाव कर देना चाहिए, उसके साथ में पानी लगा देना चाहिए। साथियों, तीसरे पानी पर हमें यूरिया खाद 35 किलोग्राम के साथ में चूना 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना चाहिए और नीला थोथा यहाँ पर 1200 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमें तीसरे पानी पर डाल देना चाहिए। ये कीटनाशक का अच्छा काम करता है, अच्छा फंगिसाइड का भी काम करता है। चौथे पानी पर हमें यूरिया 35 किलोग्राम के साथ में सुहागा 2 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और खाना सोडा 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग करना चाहिए। और पांचवें पानी पर हमें यूरिया खाद 35 किलोग्राम के साथ में सल्फर डब्ल्यूडीजी 2 किलोग्राम और पोटास जीरो जीरो पचास दो किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से मिला के बुरकाव करके पानी लगा देना चाहिए। साथियों, ये पांच खाद हैं जो कि किसी भी फसल को, चाहे वो बड़ी फसल है, छोटी फसल है या किसी भी प्रकार की फसल है, उसको मैनेज करने में सक्षम होंगे।
अगर आपकी फसल ज़्यादा छोटी है तो इनमें से कोई भी एक दो खाद आप मिस कर सकते हैं और दूसरे खादों का उपयोग करके अपनी फसल को अच्छा बना सकते हैं। यहाँ पर तो जाना हमने बुरकाव के बारे में। अब जान लेते हैं कि पानी के साथ में अगर हम एक ड्रम ले लेते हैं और उसमें एक टोटी लगा के उस ड्रम में घोल बना के और ये खाद पानी के साथ में अपने खेत को देते हैं तो हमें किस प्रकार से देना होगा और क्या डोज होंगी। साथियों, सबसे पहला जो पानी है उसके साथ में अगर हम पानी के साथ चलाना चाहते हैं तो मात्र 6 किलोग्राम यूरिया की हमें ज़रूरत होगी। डीएपी यहाँ पर हम 4 किलोग्राम ले सकते हैं और ह्यूमिक एसिड मात्र 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से घोल बना सकते हैं और घोल लगभग 200 लीटर ड्रम में चलाएँ और घोल बनाने के बाद में टोटी के ज़रिए से पानी के साथ में उसे चला दें। साथियों, यहाँ पर एक बात समझने की है, बहुत सारे किसान साथियों को ये दुविधा रहती है कि हम पानी में घोल को जब चलाएँ तो किस हिसाब से चलाना चाहिए। जैसे ग्लूकोज की बोतल में से हम पाइप को कभी धीमा कभी तेज कर देते हैं, उसी प्रकार से टोटी को अगर हमें लग रहा है कि हमारे खेत में पानी दो घंटे में भर जाएगा तो हमें दो घंटे के हिसाब से ही टोटी को खोलना चाहिए ताकि वो दो घंटे में ही खाली हो। ठीक है, थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा तो उससे कोई समस्या यहाँ पर नहीं होगी। साथियों, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर दूसरे पानी की, तो दूसरे पानी पर हमें 6 किलोग्राम यूरिया लेना होगा। हरा कसिस यहाँ पर मात्र डेढ़ किलोग्राम ले सकते हैं और ह्यूमिक एसिड 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से घोल बना के हम उसमें चला सकते हैं। इससे हमें अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, तीसरे पानी पर यूरिया हम 6 किलोग्राम प्रति एकड़ ले सकते हैं। चूना यहाँ पर 3 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और चूना हमें अलग से घोल लेना होगा लगभग 15 से 20 लीटर पानी के साथ में, और उस पानी में ही हमें यहाँ पर यूरिया खाद को घोलना होगा और उसी में हम नीला थोथा को घोल लेंगे। नीला थोथा यहाँ पर 600 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना होगा। घोल बना के इसे हम तीसरे पानी पर छोड़ सकते हैं। इससे हमें अच्छे रिजल्ट, अच्छे फंगिसाइड और कीटनाशक का भी रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथियों, चौथे पानी पर यहाँ पर यूरिया हम 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेंगे। इसमें सुहागा 1 किलोग्राम प्रति एकड़ और खाना सोडा 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से घोल बना के हम पानी के साथ में चला सकते हैं। ये एक अच्छी डोज कही जाएगी। साथियों, पांचवें पानी पर यूरिया खाद 6 किलोग्राम के साथ में डब्ल्यूडीजी सल्फर 1 किलोग्राम और पोटास यहाँ पर 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से घोल बना लें, सल्फर, पोटास और यूरिया खाद को, और घोल बनाने के बाद में हम इसे पानी के साथ छोड़ सकते हैं। ये लास्ट का पानी होगा। अगर इस पानी पर हम सल्फर और पोटास छोड़ देते हैं तो ये दाने के भराव के साथ दाने में चमक अच्छी लेकर आएगा और पौधे को मजबूत रखेगा। ठीक है, पौधे के पकवान के समय ये उसे सपोर्ट करने में बहुत लाभदायक साबित होगा। साथियों, ये तो थे हमारे बुरकाव के और पानी के साथ में छोड़ने वाले खाद। इनके आगे हमें काम ये बहुत ज़रूरी करने चाहिए कि दीमक अगर हमारे खेत में आती है, हमें पता है कि हमारे खेत में दीमक है या सफ़ेद लट, जैसे कि अभी ज्वार कट रही हैं, बाजरे कटे हैं और आपके मक्का की कटाई हुई है, बहुत सारे किसान साथी गोबर की खाद डालेंगे अपने खेतों में, तो सफ़ेद लट जो मोटी गिड़ार होती है सफ़ेद वाली, वो हमारे खेतों में आ जाती है और इस गिड़ार से बचने के लिए हमें कई सारे उपाय करने चाहिए, वरना फिर ये अगली फसल को नुकसान पहुंचाती है। साथियों, उकटा रोग बहुत बड़ी समस्या आज की डेट में बन चुका है हमारी फसलों के लिए, तो इनसे हमें कैसे निजात पा सकते हैं और क्या समाधान इसके करने चाहिए। साथियों, अगर हमें लगता है कि हमारे खेतों में जड़ गलन की समस्या ज़्यादा है या उखटा की समस्या ज़्यादा है और हम इसका बायो के तरीके से ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, तो देखिए 10 ग्राम प्रति किलो के हिसाब से सीड में हम इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं ट्राइकोडर्मा से, ठीक है। 10 ग्राम ट्राइकोडर्मा लें और उसको 1 किलोग्राम सीड में अच्छे से ट्रीट कर लें। अगर हम इस टाइप से ट्रीट करके बुवाई करेंगे तो हमें ये उकटा और जड़ गलन की समस्या जो नॉर्मली हमें देखने को मिलती है वो नहीं मिलेंगी। साथियों, अगला पॉइंट है यहाँ पर, बहुत सारे खेतों में हमें बहुत बड़े स्तर पर जड़ गलन की समस्या, उखटा वाली जो समस्या है वो विकराल रूप में देखने को मिलती है, जैसे कि अभी कपास की खेती में हुआ है, ठीक है, आपने देखा होगा, धान की फसल में हुआ है तो और गन्ने में देखने को मिल रहा है। तो इस टाइप की अगर समस्या आपके खेतों में है तो इससे बचने के लिए आपको 5 एम एल प्रति लीटर के हिसाब से, 5 एम एल प्रति किलो सीड के हिसाब से हेक्साकोनाजोल लेना होगा। हेक्साकोनाजोल, ठीक है, उससे आप ट्रीट करें तो आपके खेतों में ये जो जड़ गलन की समस्या है, उकटा की समस्या है, ये गारंटेड नहीं होगी और ये बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है, ठीक है। अगला पॉइंट है यहाँ पर नेमोटो नेमोटोड की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। जड़ पर गांठ की समस्या हमने धान में विकट देखी है, बहुत बड़ी समस्या रही है, ठीक है। इस टाइप की समस्याओं से बचने के लिए हमें अपने खेत के अंदर लगभग पाँच किलोग्राम कार्बोफुरान को आठ दिन पहले जब भी हम पलेवा करने के लिए जाएं खेत में, उसमें बुरकाव कर देना चाहिए और पानी चला देना चाहिए। कार्बोफुरान से हमारे खेत में इस टाइप की जो जड़ पर गांठ बनने वाली समस्या होती है, इसमें बहुत बड़ी राहत देखने को मिलेगी और ये बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, ठीक है। फड़का कीट, अभी आपने देखा होगा गन्ने में जैसे बरसात कम हुई है तो फड़का कीट बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। ज्वार में, बाजरा में, मक्का में ये फड़का कीट धान में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो फड़का कीट की अगर समस्या है आपके खेतों में और आपको पता है कि फड़का कीट आता है, तो फैम गोल्ड के नाम से 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ये दवा लेके बुरकाव कर दें। एक एकड़ ज़मीन में बुवाई से पहले बुरकाव करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलेंगे। साथियों, दीमक है या सफ़ेद लट आपके खेत के अंदर है तो इसके अंदर, इसके लिए क्लोरोसाइफर ले लीजिए, दो पॉइंट पाँच एम एल प्रति किलो के हिसाब से अपने सीड को ट्रीट कर लो इससे और बुवाई कर दो। इससे आपको दीमक और सफ़ेद लट वाली समस्या से निजात मिल जाएगी।
और लगभग पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यहाँ पर आप कार्बोफुरान को भी ज़मीन में डाल देंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। खासकर आलू किसान यहाँ पर ध्यान दें, क्योंकि सफ़ेद लट की समस्या आलू किसानों को बहुत बड़े रूप में फेस करनी पड़ती है, ठीक है। तो कार्बोफुरान अपने खेत में अगर डाल देंगे तो इससे आपको बहुत राहत देखने को मिलेगी। साथियों, यहाँ पर बात करें सबसे अच्छे फंगिसाइड्स कौन-कौन से हैं, क्योंकि बहुत सारे किसान साथी फंगिसाइड के विषय में बहुत बड़े-बड़े हैवी फंगिसाइड ले आते हैं और उनसे अपने खेतों में उपयोग करते हैं। साथियों, बहुत महंगे लाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सस्ते में इंतजाम होगा और सॉलिड इंतजाम होगा 100% वाला। तो यहाँ पर आप सबसे अच्छे फंगिसाइड्स में बीज का उपचार करने के लिए पहले कार्बेंडाजिम 12% और मैनकोजेब 63% लेकर आते थे, अब मत लाइए उसे, अब लेकर आना है आपको कार्बेंडाजिम 50%, ठीक है। 50% कार्बेंडाजिम के साथ में अगर बीज को ट्रीट करेंगे तो आपको फंगस की समस्या कम देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर जड़ गलन और उकटा की समस्या अगर आपके खेतों में है तो हेक्साकोनाजोल 250 ml प्रति एकड़ के हिसाब से जड़ पर ड्रिंचिंग कर सकते हैं। बहुत सारे किसान साथियों के खेतों में अभी भी कपास में ये समस्या देखने को मिल रही है, तो आप यहाँ पर 250 ml हेक्साकोनाजोल लीजिए और जड़ पर उसका ट्रीटमेंट कर दीजिए। जड़ पर अगर ड्रिंचिंग कर देंगे तो आपके खेतों में ये समस्या कम देखने को मिलेगी, उकटा और जड़ गलन की समस्या कम हो जाएगी। मूंगफली की खेती में बहुत ज़्यादा जड़ गलन की समस्या देखने को मिलती है। आप साथियों यहाँ पर 250 ml हेक्साकोनाजोल का स्प्रे कर दीजिए, आपके खेतों में मूंगफली में भी ये समस्या नहीं रहेगी, ठीक है। अगली बात मैं कहने जा रहा हूँ, यहाँ पर तने में फंगस लगती है। अभी बात करी हमने जड़ की फंगस की, ठीक है। अब बात करते हैं तने की फंगस की, जिसमें शीथ ब्लाइट आता है और इसके साथ में तने में फंगस के धब्बे देखने को मिलते हैं, कई सारी समस्याएं इस टाइप की आती हैं। तो इससे बचने के लिए हमें यहाँ पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड लेना होगा 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और वैलिडामाइसिन इसमें 100 ml प्रति एकड़ के हिसाब से मिला के स्प्रे कर दें तो ये समस्या हमारी खत्म हो जाएगी। अर्ली ब्लाइट, जैसे हमने फसल की बुवाई करी और तुरंत ही उसमें ब्लाइट आ गई तो उसे अर्ली ब्लाइट बोलते हैं। तो अर्ली ब्लाइट को ख़त्म करने के लिए कार्बेंडाजिम 12% और मैनकोजेब 63% ही काफ़ी होता है, इसमें कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। आप 500 ग्राम साल्ट को एक बार स्प्रे कर दीजिए, आपके खेत से अर्ली ब्लाइट ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। अगला पॉइंट है यहाँ पर कि लेट ब्लाइट आती है या पत्तियों में फंगस होती है या भयंकर झुलसा हो जाता है, तो उसके लिए विकल्प हमारे पास क्या होता है। इस टाइप की समस्या से बचने के लिए कॉपर ऑक्सीक्लोराइड हमें 250 ग्राम प्रति एकड़ लेना होगा और उसके अंदर कासुगामाइसिन 100 ml प्रति एकड़ के हिसाब से मिक्स करके एक स्प्रे कर दीजिए। खेत में झुलसा है, चाहे लेट ब्लाइट है, चाहे किसी भी प्रकार की ब्लाइट है, वो ख़त्म हो जाएगी और वहीं से पौधा फुटाव करना शुरू कर देगा। ये बहुत भरोसेमंद साल्ट है, ठीक है। यहाँ पर कासुगामाइसिन एक एंटीबायोटिक प्रोडक्ट है, इससे आपके खेत में रिजल्ट आने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है यहाँ पर कि हमारे पास में सबसे अच्छे टॉनिक कौन-कौन से हैं जिनका हम उपयोग करके अपने खेत में रिजल्ट ले सकते हैं। तो देखिए, ह्यूमिक एसिड यहाँ पर 500 ग्राम आप प्रति एकड़ के हिसाब से ले लीजिए और यूरिया 600 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से।
दोनों को मिक्स करें और एक स्प्रे कर दें, ठीक है। इसके माध्यम से आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, यदि आपके पौधे की जड़ें कमज़ोर हैं और आपका पौधा ग्रोथ अच्छी नहीं कर रहा है तो आप डीएपी 800 ग्राम प्रति एकड़ ले लीजिए और उसमें 500 ग्राम ह्यूमिक एसिड मिक्स करके आप एक एकड़ ज़मीन में स्प्रे कर दो। आपके पौधे की जड़ें मजबूत होंगी और पौधा तेज़ी से विकास करेगा और तना भी मजबूत होगा, ठीक है। अगर आपके खेत में फंगस की वजह से ज़्यादा पानी भर गया है और पानी भरने की वजह से दिक्कत आ रही है तो यहाँ पर आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 250 ग्राम ले लें, ह्यूमिक एसिड उसमें 500 ग्राम मिक्स करें और यूरिया खाद 600 ग्राम मिक्स करके आप स्प्रे कर दीजिए। अगर पौधे की ग्रोथ फंगस की वजह से रुकी है वो चल जाएगी और आपका पौधा आगे ग्रोथ करने लगेगा। साथियों, ह्यूमिक एसिड के साथ में 500 ग्राम ह्यूमिक के साथ में नाइट्रोबेंजीन 500 ml मिक्स कर लीजिए और ये नाइट्रोबेंजीन आपकी 20% या 30% के आसपास होगी, इससे ज़्यादा नहीं आती। इन्हें मिक्स करने के बाद में आप स्प्रे कर दीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, यहाँ पर ह्यूमिक एसिड 500 ग्राम के साथ में अगर आप सल्फ़र मिक्स करना चाहते हैं तो सल्फ़र लगभग 20% लीजिए और 20% ही ह्यूमिक एसिड, ठीक है, दोनों को मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं। सल्फ़र के साथ में भी ह्यूमिक एसिड 20% में अच्छा काम करता है। साथियों, यदि बात करें यहाँ पर क्लोरेंटानिलिप्रोल की, तो क्लोरेंटानिलिप्रोल एक सबसे अच्छा कीटनाशक है आज की डेट में और 100 ml कीटनाशक के साथ में अगर हम 500 ग्राम ह्यूमिक एसिड मिक्स कर लेते हैं तो ये बहुत अच्छा ग्रोथ प्रमोटर प्लस कीटनाशक कहलाएगा, ठीक है। ये बहुत अच्छे टॉनिक्स हैं, इनका उपयोग करके आप बहुत अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। साथियों, आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी और इस जानकारी को नोट कर लीजिए कहीं भी, जिसके माध्यम से आप अच्छे रिजल्ट ले पाएंगे। आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा और इन फॉर्मुलेशंस का लाभ उठाइए, ठीक है। और यदि आपको लगता है कि ये दूसरे साथियों के लिए वीडियो अच्छा हो सकता है तो उनको शेयर ज़रूर कर दें ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। साथियों, अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इसी टाइप की ज्ञानवर्धक वीडियोज़ आपको मिलती रहें, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।